हेलो भाइयों, मैं हूं Honey Gangwar. आप सब कैसे हैं? I hope सब बढ़िया होंगे। भाई आज अपने सामने खड़ी हुई है, मतलब बोल सकते हो आप kia की सबसे महंगी कार भारत में, तो एक तरह से भारत की टेस्ला बोल सकते हो, अपने इंडिया की टेस्ला। भाई टेस्ला तो नहीं आई है, लेकिन टक्कर यही कार उसे दे सकती है यहाँ पर। और इतनी महंगी कार है, मतलब इसके प्राइस, क्योंकि अपने चैनल पे जितनी भी वीडियोस मैंने डाली है ना, बेस, सेकंड बेस, जो कि आपकी पॉकेट फ्रेंडली हो, मतलब जिसमें आम व्यक्ति आसानी से ले सकता है। लेकिन आज एक ऐसी कार लेके आ रहा हूँ जो फीचर रिच है, इसे आम व्यक्ति नहीं ले सकता, इतनी प्रैक्टिकल नहीं है, लेकिन अपने इंडिया में आ रही है। और भाई नई नवेली भी है, अपने लिए नई नवेली है, क्योंकि अभी तक ये बिग सिटीज़ में, बड़ी बड़े शहरों में देखने के लिए मिलती थी, आ हमारे शहर में भी आ चुकी है। अभी तक ये छोटे शहरों में आपको देखने के लिए नहीं मिलती थी। Kia की EV6 कोई भाई नॉर्मल नहीं है, बहुत भारी भरकम, बिल्कुल कंप्यूटर है कार, बोलो ही मत भाई, कंप्यूटर ही है ये कार। और ईवी है, पेट्रोल डीजल कुछ नहीं, इलेक्ट्रिक व्हीकल है ये अपने सामने। अगर इसमें वेरिएंट्स की बात करूं, कौन कौन से वेरिएंट्स आते हैं, केवल दो वेरिएंट आते हैं, GT Line और GT Line में ही एक all-wheel drive, बस यही दो ऑप्शन हमें इसमें देखने के लिए मिलते हैं। ये अपने सामने जो वेरिएंट खड़ा हुआ है GT line all wheel drive खड़ा हुआ है। अगर इसके प्राइस की बात करूँ ना, तो इसका जो ex-showroom price है वो है छियासठ लाख रुपए, 66 लाख रुपीस। और वहीं अगर ऑन रोड की बात करता हूं तो बरेली में, यूपी के बरेली सिटी में ये आपको लगभग लगभग 70 लाख रुपए की ऑन रोड ये कार देखने के लिए मिलती है। तो ये प्रैक्टिकल तो कहीं से कहीं नहीं है, मतलब महंगी तो है, लेकिन भाई इसमें जो फीचर्स हैं ना, जो एक एक चीजें हैं, वो बिल्कुल आपको महंगी लगने ही नहीं देंगे इस कार को। जो फीचर्स आपको इस कार में देखने के लिए मिलते हैं उससे आपको ये कार महंगी लगेगी ही नहीं। भाई अगर कार को फ्रंट से स्टार्ट करते हैं तो भाई फ्रंट से एक एक चीजें हम लोग गिनते हुए चलेंगे, बहुत सारे फीचर्स हैं इस कार में। अगर फ्रंट से स्टार्ट करूँ, सबसे पहले इसकी विड्थ बहुत चौड़ी और क्या चीज बनाई है, मतलब आगे से एकदम अग्रेसिव, टार्जन पिक्चर नहीं आई थी, बिल्कुल टार्जन वाला फील दे देगी भयंकर। और अगर इसकी विड्थ की बात करूं, मोटा मोटा 1900 करीब 1890 एम एम की विड्थ, करीब आप मान लो XUV 700 के बराबर मिल जाती है। भाई अगर बात करता हूँ हेडलाइट्स की, तो आप देखेंगे एक तो ये अपने ब्लिंकर्स हो गए, नीचे ये DRL हमें यहाँ देखने के लिए मिल जाती है। दोनों पॉइंट ये अपने हाई बीम लो बीम सारे अपने ये लाइट्स हो गई, सब LED setup है, कुछ भी और इसमें देखने के लिए नहीं मिलेगा। भाई इतनी महंगी कार है, इसमें हेलोजन थोड़ी देंगे। बाकी फॉग लैम्प नहीं मिलती, फॉग लैम्प का कॉन्सेप्ट वैसे भी धीमे धीमे अब खत्म होता जा रहा है। भाई आप यहाँ पर ग्रिल पे हल्का से ध्यान देंगे तो कैमरा बिल्कुल एक फ्रंट में आपको कैमरा मिल जाता है, दो कैमरे इधर इधर और एक पीछे, मतलब 360 व्यू, पूरा 360 डिग्री कैमरा आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। और बाकी आपको एक चीज़ और ध्यान देंगे, यहाँ पर ये जो कैमरा दिख रहा है ना, ये ऐसे ही नहीं दिया हुआ है भाई, अडास हमें इस कार में अडास भी देखने के लिए मिल जाता है, लगभग जो धीमे धीमे हमारी सारी कार्स में आता जा रहा है। नीचे आप रडार सेंसर वेंसर सब कुछ देख सकते हैं। तो इस तरह से रहता है कुछ फ्रंट व्यू कार का। बाकी तो कुछ रह नहीं गया भाई, भूल चूक माफ, क्योंकि इतनी बड़ी कार है, इतने सारे फीचर्स हैं, एक आध फीचर रह भी सकता है इसमें। चलिए अब कार के साइड में आते हैं, और साइड में आते ही ना आप देखेंगे अलग ही लुक, वाह क्या चीज बनाई है, मतलब यही निकलेगा मुंह से इस कार को देखकर। भाई अगर इसकी लेंथ की मैं बात करूँ ना तो लेंथ इसकी मिल जाती है 4695, भाई करीब सैंतालीस सौ एम। और भाई अगर बात करूँ व्हील बेस तो अंदर स्पेस बनाता है, तो भाई व्हील बेस थोड़ा बहुत नहीं है, इसे पॉइंट फाइव एक्स पर लेते हैं। हाँ, और व्हील बेस पता है कितना मिलता है? उनतीस सौ एम एम। भाई जो सेवन सीटर कार्स में व्हील बेस देखने के लिए मिलता है वो हमें इस कार में देखने के लिए मिल जाता है। तो आप खुद सोचिए ये कार अंदर से कितनी स्पेशियस होने वाली है। भाई अगर मैं इसके टायर्स की बात करूँ ना तो आप देखेंगे नेक्सन कंपनी है और two thirty five fifty five R nineteen, nineteen inches के टायर देखने के लिए मिल रहे हैं। भाई बड़े भाई कार आप देख रहे हो उस हिसाब से टायर्स भी उसी के अकॉर्डिंग। और वहीं आप देखेंगे यहाँ पर हमें क्या अलॉय व्हील, बिल्कुल भाई अलॉय हैं, ऐसा नहीं है स्टाइलिश व्हील दे दिए गए हो। और ऑल फोर डिस्क ब्रेक हमें देखने के लिए मिल जाते हैं आगे पीछे हर तरफ। भाई अगर बात करता हूँ O R V M electrically adjustable foldable बिल्कुल नहीं पूछना है भाई, सब कुछ है, ये छोटी मोटी बातें तो इस कार में पूछना ही नहीं है। और बाकी जो 360 डिग्री कैमरा है वो हम यहाँ पर इजीली देख सकते हैं। जो इसके डोर हैंडल्स हैं ये आपको हल्का हल्का एक्सयूवी की याद दिलाएंगे और बहुत बढ़िया है इसमें। मतलब आपको अगर मैं इसको की से ऑफ करता हूँ, ये देखिए कार को मैंने लॉक किया, बंद हो गई तीनों चीजें, मैंने ऑन किया, ऑन हो गए। तो इस तरह से ये रहते हैं और फिर इसी को खोल के हम कार के अंदर चले जाते हैं। बाकी तो कुछ इस तरह से रहता है सीन यहाँ का। चलिए ओवरऑल साइड व्यू था कुछ इस तरह से। भाई अगर कार के रियर में आते हैं तो भाई रियर के भी अपने अलग ही जलवे हमें देखने के लिए मिलते हैं। और पीछे से सीन देखने में कितना बेहतरीन, मतलब जितनी अच्छाई करो आप इसकी उतनी ही कम है अच्छाई इसकी। भाई अगर रियर में आप ध्यान देंगे तो ये तो अपने ब्लिंकर्स हो ही गए, पूरा टेल लाइट कनेक्टिंग जो देखने के लिए मिल जाती है यहाँ पर, रिवर्स पार्किंग सेंसर्स हो गए 1 2 3 4। रियर में आप कैमरा देखेंगे तो यहाँ पर हमें देखने के लिए मिल जाता है EV6 की बैजिंग, और जो GT Line इसका वेरिएंट है उसकी बैजिंग हमें यहाँ देखने के लिए मिल जाती है। बाकी ऊपर शार्क फिन एंटीना, स्पॉइलर भी कुछ अलग टाइप का, ये देख रहे हैं यहाँ से कनेक्ट, यहाँ से कनेक्ट, बीच से ये, फिर यहाँ पर गैप्स हमें देखने के लिए मिल जाते हैं। अलग टाइप का ही स्पॉइलर हमें देखने के लिए मिल जा रहा है, रियर डिफॉगर मिल जा रहा है, बेसिक चीजें हैं बिल्कुल यहाँ पर। बाकी अगर मैं बूट को ओपन करता हूँ ना तो यहीं से ओपन होगा, यहाँ से बस भाई बटन दबाना है, इलेक्ट्रॉनिक टेलगेट रिलीज, और कितना बड़ा बूट स्पेस है। अगर नंबर्स में बात करता हूँ तो लगभग लगभग हमें यहाँ पर जो बूट स्पेस मिलता है 520, 520 लीटर का बूट स्पेस हमें यहाँ देखने के लिए मिल जाता है। और बाकी अगर आपको ये कर्टेन को बंद करना है ना, मतलब भाई पार्शियल ट्रे, तो पार्शियल ट्रे इसको ऐसे लाइए इस तरह से और यहाँ पर इस तरह से फिट कर दीजिए, तो ये पार्शियल ट्रे। अगर आपको इसका यूज़ नहीं है, सामान ज़्यादा रखना है तो इसे फिर ऐसे करा और इसे छोड़ दीजिए। बाकी इस तरह से इतना बड़ा लार्ज बूट स्पेस, अगर नीचे देखेंगे तो अलग से ये स्पेस थोड़ा टूल वूल रखे रहते हैं यहाँ पर। बाकी अगर आपको थोड़ा स्पेस बढ़ाना है कार में, इस सीट को आगे फोल्ड करना है तो कुछ नहीं करना है, ये बस ऐसे करना है यहाँ से, और ये सीट यहाँ से आगे चली जाती है और आपका स्पेस बढ़ जाता है। वैसे इधर का करना है तो यहाँ पर भी हमें ऑप्शंस मिल जाते हैं। अगर इधर देखेंगे 12 वोल्ट 120 वोल्ट का सॉकेट, यहाँ पर क्या काम है तो भाई टायर इन्फ्लेटर लगाने का काम रहता है। बाकी इधर अपनों को क्या मिल जा रहा है भाई, लाइट मिल जा रहा है, एलईडी setup बूट में। बाकी आप देख रहे हैं ना स्पीकर, तो भाई एक स्पीकर इधर और एक स्पीकर हमें इधर, मतलब इसमें पूरे चौदह स्पीकर आते हैं। उसमें भी आप सोचिए दो स्पीकर बूट में भी आवाज़ पूरी गूंजनी चाहिए, ऐसा नहीं है कि केवल आगे आगे आवाज़ आए, पीछे से भी आवाज़ का पूरा आनंद आपको मिलना चाहिए। और बाकी बूट को बंद करने के लिए फिर कुछ करना है, कुछ नहीं करना, बस इस बटन को ऐसे प्रेस करना है, बूट अपने आप यहाँ पर बंद हो जाएगा। भाई बात आती है भाई इसमें पेट्रोल डीजल, अब ईवी है तो चार्ज कहाँ से होगी, कहीं कुछ दिख रहा है, कुछ नहीं दिख रहा, इस साइड है उस साइड है, मैं भी कंफ्यूज हो जाता हूँ, खोल के बताता हूँ आपको। फिलहाल इस साइड है, मैं आपको क्लियर बता देता हूँ, पता नहीं चलेगा कभी भी। यहाँ पर हमारा ईवी का रहता है, मैंने भी इस तरह से भाई इसे कर रखा है ना, और पड़ोस में मैं आऊँगा तो कार अपने आप अनलॉक हो जाएगी। देखिए यहाँ पर आपको मिल जाता है इसे अनलॉक करने का, ये जो चार्जिंग टाइप का बना है ना, तो इसे मैंने दबाया और ये देखिए ये अपना हो गया यहाँ पर अनलॉक। और यहाँ पर हमारे चार्जिंग पर आप देख सकते हैं इस तरह से पूरा दिख जाता है सीन। अब मुझे इसे बंद करना है, मैं अंदर ही बैठा हूँ, और वरना आप आगे से भी कर सकते हैं। आगे से मैंने इसे दबाया और ये देखिए बंद हो गया वो पीछे। तो भाई उतर के भी नहीं जाना है, पूरा काम ऐसे ही होगा, आपको कुछ भी उतर के तो करना ही नहीं है इस कार में। तो ओवरऑल इस तरह से रहता है 360 व्यू इस प्यारी सी एक कार का, जो मतलब आपको बिल्कुल दीवाना बना दे उस टाइप की कार यहाँ पर है। चलिए अब कार के अंदर चलते हैं और अंदर से देखते हैं कार को। और कार के अंदर जाती भाई इससे ओपन करते हैं और सबसे पहले इसके हजार्ड को ऑफ कर देते हैं। चलिए अगर मैं ड्राइवर साइड गेट पे आता हूँ ना तो देखेंगे एक अलग ही सीन है भाई बिल्कुल। और आप ये वाइट वाइट पॉलीथीन देखिए, ये मत समझिएगा ये क्या दे दिया यार, तो नहीं, सब ग्लॉसी ब्लैक है, ये इसलिए दिया गया है एक स्क्रैच भी ना आए इस पे, ये हटेगा अंदर से ग्लॉसी ब्लैक निकलेगा। All four power window, child safety lock, central locking, ORVM electrically adjustable, foldable, सब बेसिक बातें करना ही नहीं है, सब कुछ मिलता है इसमें हमें। वहीं अगर इधर आप देखेंगे सॉफ्ट टच हमें देखने के लिए मिल जाता है। मेमोरी सीट्स, मतलब ड्राइवर साइड की जो सीट है हमें मेमोरी फंक्शन के साथ देखने के लिए मिल जाती है। क्रोम में हैंडल्स देखने के लिए मिल जा रहे हैं यहाँ पर हमें। भाई अगर आप इधर देखेंगे ना बॉटल होल्डर, सब कार में बॉटल होल्डर दिए होते हैं, लेकिन भाई क्या करते हैं खटखट करते हैं, लेकिन ये देख रहे हैं इस तरह का मटेरियल यूज किया गया है यहाँ पर सॉफ्ट के साथ, जिससे कि बॉटल आवाज तक ना करे आपकी। सोचिए किस लेवल पर सोची गई हैं चीजें। वहीं पर मेरिडियन का साउंड सिस्टम, चौदह स्पीकर मिलते हैं, सोचिए सोनी, जेबीएल, हरमन पावर, टाटा में, मतलब सब कुछ आप लोगों ने देख लिया। आप मेरिडियन देखिए, इसकी आवाज और जबरदस्त है, बिंदास बिल्कुल। अगर ड्राइवर साइड सीट की बात करते हैं तो आप देखेंगे इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल सीट हमें देखने के लिए मिल जाती है, लंबर सपोर्ट तक हमें इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल यहाँ देखने के लिए मिल जाता है। बाकी अगर सीट की बात करूँ ना तो आप देखेंगे लेदर प्लस सब कुछ मिक्स है।
बैक में लेदर है, इधर थोड़ा सा हमें कपड़े की फॉर्म वो भी बहुत बढ़िया है, सीट बहुत सही है। बाकी वेंटिलेटेड हीटेड ये सब तो बेसिक बातें हैं, वो आप यहाँ पे ये देख के समझ भी गए होंगे हल्का हल्का। और बाकी सीट्स अलग है, मतलब बिल्कुल ये देख रहे हैं क्या लेवल पर अंदर गहराई देखिए, हेडरेस्ट देखिए कितने अलग, कितने बेहतरीन दिए गए हैं, अलग लेवल का काम किया गया है बिल्कुल यहाँ पर। चलिए अब इसमें अंदर बैठते हैं और अंदर से फील लेते हैं कार का। भाई अंदर बैठते ही जब आप कार में देखेंगे ना, अलग ही लेवल है, अलग बिल्कुल। चलिए फिलहाल तो इसे पहले ऑन करते हैं। ऑन करने के लिए इसका जादुई बटन हमें, मतलब जहाँ से इसमें जान आएगी इसमें उस बटन को हमें दबाना पड़ेगा, तो वो बटन हमें यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है ये। और ये जैसे ही मैंने दबाया तो आप देखेंगे इधर पूरा सीन, और इसे एक बार और दबाऊंगा मैं जब, तो आप देखेंगे सब कुछ आ जाता है इसमें। फिर यहाँ पर अब बात करते हैं स्टार्टिंग से बिल्कुल चीज़ों की, तो आप देखेंगे यहाँ पर पूरा डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, बिल्कुल डिजिटल मिलेगा ही मिलेगा भाई। यहाँ पर डिजिटल नहीं देंगे तो देंगे कहाँ पर डिजिटल। फिर अगर एमआईडी की बात करते हैं ना, तो ये साढ़े सवा बारह सवा बारह इंचेस की दोनों एमआईडी, मतलब एक इंस्ट्रूमेंट ये अपना हो गया इंफोटेनमेंट के लिए, और एक इधर मिल जाता है एमआईडी। अगर इसमें आप देखेंगे तो यहाँ पर हमारी रेंज लिखी हुई आ रही है थ्री सेवेंटी सिक्स किलोमीटर की जो मिल रही है, चार्जिंग वार्जिंग ऑडोमीटर हो गया। बाकी यहाँ पर कितने किलो वाट घंटा मतलब वो ले रही है पर सौ किलोमीटर में एवरेज एक तरह से आप बोल सकते हो। इधर 97% चार्ज है, इस तरह से ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगी। बाकी यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर आपको अभी पार्किंग मोड में है तो पार्किंग हो गई, यहाँ पर हमारी स्पीड हो गई, सारे फंक्शंस मिल जाते हैं। इन्हें हमें चेंज करना है तो चेंज कहाँ से करना है, तो चेंज करने के लिए ये रहा सीन भाई अपना, यहाँ से आप TPMS हो गया, सारी चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हैं। बाकी आपको जो अडास वडास के फंक्शंस मिल रहे थे, ब्रेकिंग के फंक्शंस थे, वो सब कुछ यहाँ मिल जाता है, क्रूज कंट्रोल मिल जाता है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ देखने के लिए मिल जाती है। मतलब नॉर्मल कार्स से उल्टा है, नॉर्मल कार्स में ये यहाँ पर होता है और इंफोटेनमेंट वाले वॉइस कॉलिंग फीचर वाले कंट्रोल्स इधर होते हैं, वो इसमें इधर दिए हुए हैं जो कि आप इधर देख सकते हैं। बाकी ये kia की बैजिंग के साथ हॉर्न नॉर्मल भाई kia वाला जो हमेशा से चला आ रहा है सोनेट सेल्टोस में वही मिल जाता है। यहाँ से हम ड्राइव मोड्स को भी चेंज कर सकते हैं, जैसे ये देखिए ये मैंने करा स्पोर्ट्स, इको, नॉर्मल, स्पोर्ट्स, यहाँ से सारे मोड्स ये चेंज हो जाते हैं। जो हमारे स्टेयरिंग है, अगर भाई स्टेयरिंग की मैं बात करूँ ना तो स्टेयरिंग आप सोच नहीं सकते हो क्या क्या है इसमें। तो भाई ये नॉर्मल लेदर रैप तो है ही, फ्लैट बॉटम भी है, लेकिन भाई हीटेड है, मतलब ये कार उन देशों में भी जाती है जहां पर बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है, इसलिए हीटेड भी है। हीटेड ऑन करेंगे तो इसमें अंदर से गर्माहट आएगी, आपको गाड़ी चलाने में दिक्कत नहीं होगी। तो सोचिए क्या क्या दिया गया है भाई। अगर मैं इधर आता हूँ बीच में इंफोटेनमेंट पर, तो इंफोटेनमेंट आप देखेंगे भाई रेंज वेंज इधर भी सब कुछ बता रहा है। बाकी ईबी, मैप, नेविगेशन सब कुछ मिल जाता है। और यहाँ पर जो ये दिए हुए हैं ना हल्के हल्के, पूरा भाई इसमें एम्बिएंट लाइटिंग दी हुई है, एम्बिएंट लाइटिंग के कलर वलर सब कुछ आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। और इसमें जो मैप चलता है ना, नेविगेशन पूरे में चलता है, अलग ही आनंद देता है आपको इस कार में। बाकी अगर नीचे बात करता हूँ तो आप ये देखेंगे यहाँ पर हमें टू जोन ऑटोमेटिक एसी देखने के लिए मिल जा रहा है, डिफॉगर विफॉगर सब बेसिक सी बातें हो गई, सब टच कंट्रोल है, इतना बेहतरीन लग रहा है कुछ कहना ही नहीं है इसके तो। बाकी इधर आप ध्यान देंगे तो ये क्या है, तो भाई को ड्राइवर साइड भी हमारी हीटेड और वेंटिलेटेड है। हीटेड ये हो गया, वेंटिलेटेड ये हो गया, ड्राइवर साइड का हीटेड वेंटिलेटेड ये हो गया। और बाकी ये क्या है, तो भाई जो मैं कह रहा था ना स्टीयरिंग हमारा हीटेड भी है, उसकी हीटेड यहाँ से ऑन होगी, आप यहाँ से उसका हीटिंग इफेक्ट ऑन कर सकते हैं। ये अपना बटन हो गया ऑन ऑफ वाला। अगर इधर आते हैं तो ये अपना कार चलानी है भाई, रिवर्स न्यूट्रल ड्राइव ये हो गया। इधर देखेंगे तो दो कप होल्डर हो गए। 360 डिग्री कैमरा देखना है तो हम यहाँ पे इस बटन को दबाएंगे और इधर देखिए कैमरा आ चुका है। और कैमरे की क्वालिटी देखिए कितना बेहतरीन है। अगर 360 दबाते हैं तो ये देखिए अब ये अपना पीछे का आ गया, ये आ गया, मतलब बेहतरीन है, मतलब चीज़ें बहुत अच्छी हैं। अगर मैं यहाँ दबाता हूँ तो यहाँ से हमारे front parking sensors on off हो सकते हैं, ऑटो होल्ड का अपना बटन हो गया। अगर इधर बात करते हैं तो ये क्या है भाई, वायरलेस चार्जर हमें इस कार में देखने के लिए मिल जाता है। ये क्या है, पोर्ट्स, जो हमारा फ़ोन चार्ज होते हुए हीट होता है ना, उसे कूल करने के लिए यहाँ से अपनी हवा हवा आती है, जिससे कि वो कूल हो जाता है, थोड़ा ठंडा रहता है। बात करता हूँ अगर यहाँ पर आर्मरेस्ट में, तो भाई इसे इस तरह से ओपन करेंगे और स्पेस देखिए भाई, गुफा है, गुफा बहुत बड़ा हमें आर्मरेस्ट का स्पेस यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है, बहुत ज़्यादा। और अगर इसमें आप देखेंगे ना, ये बिल्कुल पीछे तक गया है, तो यहाँ पर पीछे एसी वेंट नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है पीछे एसी वेंट ही नहीं है, दूसरी जगह है, यहाँ पर नहीं है, तो वो दूसरी जगह है, वो पीछे चल के मैं आपको दिखाता हूँ। बाकी अगर और बातें करते हैं आगे की तरफ, तो यहाँ पर हमारा ग्लव बॉक्स बहुत बड़ा मिल जाता है, आपको लाइटिंग वाइटिंग सब कुछ इसमें देखने के लिए मिल जाती है। बाकी आप यहाँ पर देखेंगे अलग ही टेक्सचर है, ये देख रहे हैं, ये ऐसा नहीं है सब सॉफ्ट टच, सब सॉफ्ट टच है, हार्ड टच हमें यहाँ देखने के लिए नहीं मिल रहा है। इसे होम कर देते हैं। बाकी ऐसा नहीं है ये भी सब वाइट है, ये वाइट सब ग्लॉसी ब्लैक है, ये बस पन्नी हटानी है और मजा लेना है चीज़ों का। अब ऐसा नहीं है आप कहेंगे यार जिसके पास वायरलेस फोन नहीं है वो फोन चार्ज कहाँ करेगा, तो उसके लिए आप यहाँ नीचे देख सकते हैं दो पॉइंट दिए गए हैं, एक यूएसबी और एक सी टाइप, यहाँ पर आप फोन चार्ज कर सकते हैं। और भी रुकिए, ये देखिए इधर से भाई 12 वोल्ट 120 वाट का सॉकेट यहाँ मिल जा रहा है आपको, और चार्जिंग के लिए ये देख रहे हैं एक सी टाइप यहाँ भी मिल जा रही है, और नीचे भी भरा हुआ स्पेस है भाई, यहाँ पर भी आप भर भर के सामान रख सकते हैं। लोग क्या करते हैं इसे बंद कर देते हैं पूरा, क्योंकि गियर लीवर आता है, यहाँ गियर लीवर का झंझट ही नहीं है, इसलिए पूरा यहाँ पर आपको खाली स्पेशियस मिल जाता है। चलिए तो इस तरह से था ओवरऑल यहाँ का सीन। अब बात करता हूँ इधर ऊपर की तरफ, भाई बहुत कुछ है इस कार में, तो टाइम की चिंता ना करें, थोड़ी लंबी हो सकती है वीडियो बिल्कुल। और बाकी आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं नहीं देख पा रहे हैं भाई, यहाँ पर आपको हल्का सा एक ये लेन असिस्ट, यहाँ पर जीरो के एम पी एच लिखा दिख रहा होगा, ये कोई इफेक्ट नहीं है। ड्राइवर कार चलाएगा तो उसे आगे नीचे मीटर पे मुंह नहीं करना, ऊपर ही आपको लिखा हुआ दिखता रहेगा, जो कि आगे सोनेट पे फोकस में जा रहा है, वहां पर आप देख सकते हैं इजीली। ठीक है, डन रिपोर्ट है। अगर इधर आ जाता हूँ तो वैनिटी मिरर मिल रहा है, विद लाइट मिल रहा है, यहाँ पर आपको लाइट भी देखने के लिए मिल जाती है। अगर इसे बंद करते हैं और इधर बताता हूँ तो भाई इधर भी वैनिटी मिरर मिल रहा है, विद लाइट मिल रहा है, यहाँ पर भी लाइट हमें देखने के लिए मिल जाती है। और बढ़िया बातें बताता हूँ, यहाँ पर हमें केवल लाइट मिल रही है, ये लाइट देख रहे हैं ऐसे ही जल जाती है, टच है भाई, टच देख रहे हैं, रुपए इन चीज़ों का है। अगर सारी लाइटें वैसे भी जलानी है तो इस तरह से भी जल जाती है, यहाँ पर भी एक लाइट है।
अगर बात करता हूँ सनरूफ की तो हमें सनरूफ भी यहाँ देखने के लिए मिल जाती है। इस तरह से आप सनरूफ को यहाँ पर ओपन कर सकते हैं। अगर IRVM की बात करता हूँ तो ये बिल्कुल पूरा ऑटोमेटिक है भाई, कोई भी आपको मैनुअली एडजस्ट नहीं करना है यहाँ पर। बाकी सनरूफ ओपन हो गई है अपनी, सनरूफ को बंद कर देते हैं यहीं से। तो ओके डन रिपोर्ट है, बिल्कुल पूरा कुछ इस तरह से रहता है कार का इंटीरियर। अब पीछे चलते हैं और पीछे से भी दिखाता हूँ कार आपको। बाकी अगर रियर साइड में चलते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर कुछ इस तरह से रहता है सीन रियर गेट का भी, ये भी सब ग्लॉसी ब्लैक है, पन्नी उतर जाएगी यहाँ पर। स्पीकर ट्विटर सब यहाँ देखने के लिए मिल जाता है। जो मैं रियर एसी वेंट्स की बात कर रहा था वो बीच में ना देखें, हमें साइड में देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ पर हम यहाँ से इसकी फैन की स्पीड को भी कंट्रोल कर सकते हैं। अगर रियर साइड में आप और चीज़ें ध्यान देंगे तो हमें यहाँ पर और कुछ भी देखने के लिए नहीं मिल रहा है। और बाकी आप कहेंगे तो रियर वाला फ़ोन वोन चार्ज कहाँ से करेगा, तो उसके लिए ये देखिए भाई सीट में ही चार्जर दिया हुआ है। यहाँ पर आपको सी टाइप और सेम सी टाइप आपको इधर भी देखने के लिए मिल जाता है। बाकी आप ऊपर की तरफ यहाँ पर ध्यान दे लेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर हमें केबिन लाइट यहाँ पर भी देखने के लिए मिल जा रही है। अगर हम रेस्ट की बात करता हूँ तो हम रेस्ट हमें इधर देखने के लिए मिल जा रहा है यहाँ पर, और इसमें भी देखेंगे तो हमें कप होल्डर देखने के लिए मिल जा रहे हैं। अगर आप चाह रहे हैं कि बूट से कोई सामान लेना है, ये सीट ऊपर है तो कैसे लेंगे, तो भाई ये देखिए यहाँ पर आपको इसे नीचे करना है, खोलना है, छोटी सी खिड़की खुल जाएगी, छोटा मोटा सामान आप बूट से निकाल सकते हैं। थोड़ा प्रैक्टिकल है बिल्कुल। यहाँ पर इसे बंद करते हैं, इसे बंद करते हैं और चलते हैं बाहर। तो कुछ इस तरह से था ओवरऑल सीन कार का। आपने इंटीरियर देखा, अब इसके बात कर लेते हैं मोटर हमें क्या देखने के लिए मिलती है, रेंज क्या मिल जाती है, सेफ्टी फीचर्स हमें क्या देखने के लिए मिल रहे हैं इस कार में। भाई भाई अगर मैं बात करता हूँ ना, इसमें मोटर हमें क्या देखने के लिए मिल रही है, तो इसमें भाई सतहत्तर किलोवाट की हमें करीब मोटर देखने के लिए मिल जाती है, जो कि तीन सौ इक्कीस बी एच पी की पावर और 600 न्यूटन मीटर का टॉर्क निकाल कर देती है। भाई बहुत होता है 600 न्यूटन मीटर का टॉर्क, मतलब टायर स्लिप हो जाते हैं जब इतना तगड़ा टॉर्क हमें देखने के लिए मिलता है, लेकिन इस कार में ऐसा नहीं होता है कुछ भी यहाँ पर। भाई भाई अगर मैं इसमें सेफ्टी की बात करता हूँ, यूरो एनकैप ने इसे फाइव स्टार रेटेड कार बताया है। वहीं अगर इसमें एयरबैग की बात करूँ तो हमें आठ एयरबैग भी इस कार में देखने के लिए मिल जाते हैं। भाई अगर बात करता हूँ इसमें ब्रेकिंग की तो ABS, EBD, brake assist, ESP, hill hold control, traction control, hill descent control, लगभग लगभग सारे सेफ्टी फीचर्स हमें इस कार में देखने के लिए मिल जाते हैं। तो ओवरऑल कुछ इस तरह से थी अपनी कार। कार पसंद आई हो, वीडियो पसंद आई हो, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट करते रहें। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।